शहीर शेक के पिता का कोरोना से निधन अली गोनी ने ट्वीट कर दी जानकारी कुछ रंग प्यार के ऐसे भी एक्टर शहीर शेक के पिता का कोरोना से संक्रमित होने के बाद निधन हो गया है शहीर के पिता को कोरोना हुआ था जिसके बाद उनकी हालत काफी गंभीर थी और वो वेंटिलेटर पर थे लेकिन अब कोरोना के चलते हमेशा के लिए इस दुनिया से रुखसत हो गए है एक्टर अली गोनी ने टूइट करके शहीर के पिता के निधन की खबर साजा की है अली ने अपने टूइट में लिखा की अल्ला अंकल की आत्मा को शांती दे शहीर शेक स्ट्रॉंग रहो भाई अली गोनी की इस टूइट के बाद से ही फैंस भी ये जान कर काफी दुखी है और शहीर शेक की इस मुश्किल समय में हिम्मत बढ़ा रहे है कोरोना से इंफेक्टेड होने के बाद से ही शहीर के पिता की हालत काफी नाजुक थी और वो वेंटिलेटर पर जिंदगी और मौत के बीच जंगलर रहे थे शहीर ने अपने फादर की फोटो शेयर कर इस बारे में जानकारी दी थी उन्होंने अपनी ट्वीट में लिखा था की मेरे डैड वेंटिलेटर पर है कोविट के सीवियर इंफेक्शन से जूज रहे हैं प्लीज उन्हें अपनी दुआओं में याद रखे शहीर शेक अपनी फैमिली के काफी क्लोस थे और इस तरह अचानक ही अपने पिता को खो देना उनके लिए बहुत बड़ा सद्बा है भले ही शहीर के पिता उनसे हमेशा के लिए दूर हो गए है लेकिन अपनी फैमिली की यादों में वो हमेशा जिन्दा रहेंगे